आपड़े विक्रम वेतालनी वारता वो बहु सांबड़ीशे हूब नाथ एज वेतालनी वारत करेशे कावे नोशीर्शक्षे फिर वेताल हठी विक्रमार्क ने विकास के शिकंजे से बचे एक मत्र वट व्रुक्ष की सगन डालियों से खीच कर वेताल को कंदे पर लादा चल पड़ा राजदानी की और राजन आपकी जीद के आगे नतमस्तक हूं में श्रम को भुलाने के लिए एक कथा सुनाता हूं कृपिया ध्यान से सुनियेगा जम्बो द्वीब के महान नरेश ने ठान लिया था कि जम्बो द्वीब को विश्व गुरू बना कर ही दम लेंगे पूरे राष्ट में चम चमाती लंबी चावडी सडकों का जाल बिच गया नया राजमहल ही नहीं पुरानी इमारतों जगहों के नाम तक नए हो गए राष्ट का पुरा विधान सांज रात बिहान सब कुछ आमूल चुल नए कर दिये गए एक और सनातन का जैगोश दूजी और टनातन नया नवेला जोश मानो समस्त जम्ब द्वीप में नई चेतना का ज्वार आ गया हो हर और सम्रुद्धी चहु और विकास आधी रात को भी दिन जेसा प्रकाश न कहीं गंदगी न कहीं कुडा न कहीं अग्णान हर तरफ विग्णान ही विग्णान तंत्र ग्णान प्रओध्यगी की पुश्पक विमान फिर भी सफाय अभ्यान से बचे कुछ पर संतापी आलो चको इर्शालू निंदगों की राई में नरेश प्रष्ट ही नहीं अहंकारी भी है राष्ट के विकास का नहीं विनाश का भागी है राष्ट के इतिहास में सबसे बड़ा दागी है हे राजन यदि आप मेरी इस शंका का समाधान नहीं करोगे तो आपका सीर टुकडे टुकडे हो जाएगा अठी विक्रमार्क क्षण भर्ठिट के जरासा हिच के और वेताल की शंका का समाधान करते हुए बूले शास्त्रों के अनुसार नरेश पिता होता है समस्त प्रजा का सबका योग क्षेम वहन करता है वह प्रजा को सिखाता है आत्म सन्मान से जीना नकी उनकी आगे मुठी वर अनाज फैक कर उन्हें बिख मंगा बना देता है वह देश द्रोहियों को सुली पर चड़ाता है आंचल में छिपा कर दूद नहीं पिलाता उसका एक मात्र धर्म होता है राज धर्म शेश अधर्म होता है उसके लिए क्या जम्बुद्वीप नरेश ने राज धर्म का पालन किया प्रती प्रश्न सुनकर वेताल सक पकाया और डूंडने लगा व्रुक्ष जिसकी डाल पर लटक सके किन्तु दूर दूर तक उसे कोई व्रुक्ष नजर नहीं आया कि अधर तक उसे प्रती नहीं प्रती नहीं व्रुक्ष नहीं बढ़स्ट कि व्रुक्ष नहीं बढ़स्ट